हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए First Aid and Health के mcqs क्वेश्चन लेकर आई हूँ। इसके ज़्यादातर चैप्टर्स मैंने कवर कर लिए हैं, जिसमें आपके mcqs क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट थे वो सब मैंने आपको अलग-अलग वीडियोज़ में बताए हैं। उन वीडियोज़ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या मैंने चैनल पर playlist भी बना रखी है, वहाँ से भी आप आसानी से ढूंढ सकते हैं। कुछ चैप्टर्स आपके बचे हुए हैं, जल्द से जल्द उनके mcqs भी आप लोग को कवर करा देंगे। और भी किसी सब्जेक्ट पर अगर आपको mcqs क्वेश्चन चाहिए हैं तो सब्जेक्ट का नेम मुझे कमेंट करिएगा। चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा और आप लोग वीडियो को शेयर भी किया करिए अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा। इससे पहले की वीडियो में 165 तक क्वेश्चन हो गए थे, 166 क्वेश्चन लेते हैं। मकड़ी का काटना, कीड़े का काटना, सांप का काटना उदाहरण है। Spider bites, insect bites, snake bites are example of. तो कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि शरीर में यानी कि बॉडी में किसी भी तरीके से पॉइजन जा सकता है, उसके टाइप्स आप लोग को बताए थे। तो वही पूछा है कि कोई मकड़ी काट लेती है स्पाइडर, या फिर इंसेक्ट बाइट है, या फिर स्नैक बाइट है, तो किस तरह का उदाहरण है। Inhalation poisoning, injection poisoning, contact poisoning, ingestion poisoning. तो यहाँ पर आपका जो मकड़ी का काटना है या कीड़े का काटना है, सांप का काटना है, वो हो जाता है इंजेक्शन पॉइजनिंग। जब भी बॉडी में पॉइजन जो होता है वो स्किन के माध्यम से सीधे ब्लड और टिश्यूज़ में जाता है तो वो हो जाता है इंजेक्शन पॉइजनिंग। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्योंकि जब भी कोई कीड़ा काटता है या सांप काट लेता है तो आपने देखा होगा कि कीड़ा, कीड़े के काटने पर कभी-कभी ऊपर से ब्लड भी निकल आता है थोड़ा सा, क्योंकि उसका जो डंक होता है वो अंदर तक जाता है, तो वो हो जाती है इंजेक्शन पॉइजनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विषाक्त पदार्थ शिशुओं और बुजुर्ग वयस्कों में बीमारी का कारण बनने की अधिक संभावना है? Which of these toxic substances is more likely to cause sickness in infants and elderly adults? Lead, carbon monoxide, bee venom, bleach. तो आपसे पूछ रहा है कि जो शिशु और बुजुर्ग वयस्क होते हैं उनमें बीमारी का कारण ज़्यादा से ज़्यादा कौन सी चीज़ बनती है? लेड, कार्बन मोनोऑक्साइड, मधुमक्खी का जहर या फिर ब्लीच। तो वो हो जाती है कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड एक बहुत ही जहरीली गैस है जो कि जो है काफ़ी पॉइजनस होती है, तो वो उसका कारण बन सकती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आप विष नियंत्रण के लिए सहायता लेते हैं तो आपके पास कौन सी जानकारी तैयार होनी चाहिए? What information should you have ready when you call a poison control? Time the poisoning occurred, age of your child, name of the product taken, all of the above. तो यानी कि जब आप विष नियंत्रण यानी कि स्वयं या फिर आप First Aid दे रहे हो या किसी और व्यक्ति को बुला रहे हैं या आप उसे डॉक्टर के पास ले जा रहे हैं जिसके कि शरीर में, बॉडी में किसी भी तरह का पॉइजन चला गया है, तो आपके पास कौन सी पहले से इन्फॉर्मेशन होनी ज़रूरी है। विष शरीर में जाने का समय यानी कि आपको ये पता होना चाहिए कि किस टाइम उसके यानी कि स्नेक ने अगर काटा है, बाइट किया है, तो आपको पता होना चाहिए कितनी देर हो गई है। आपके बच्चे की उम्र, जिस भी व्यक्ति के शरीर में वो विष गया है, पॉइजन गया है, उसकी उम्र कितनी है, लिए गए उत्पाद का नाम कि कौन सा उत्पाद ऐसा है, कौन सी चीज़ है जो कि उस बच्चे ने ली है या किसी भी व्यक्ति के शरीर में गई है जिससे कि उसको पॉइजनिंग हुई है। तो ये सारी ही चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, सारी ही इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू उत्पादों द्वारा आकस्मिक विषाक्तता की दुर्घटना होने से रोकने के लिए क्या करना चाहिए? How can you help prevent accidental poisoning by household products? Never mix household chemical product together. Open a window और turn on a fan when using a chemical product. Never sniff containers to find out what's inside. All of the above. तो पूछ रहा है कि बहुत सी कभी कभी घरों में हमारी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो थोड़ी सी पॉइजनस होती हैं, तो उन चीज़ों को अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो किसी भी तरह की कोई भी एक्सीडेंट ना हो, कोई भी दुर्घटना ना होने पाए, तो हमें कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। कभी भी घरेलू रासायनिक उत्पादों को एक साथ नहीं मिलाना चाहिए। एक रासायनिक उत्पाद का उपयोग करते समय खिड़की खोलें या पंखा चालू रखें। अंदर क्या है ये जानने के लिए कभी भी कंटेनर को सूंघे नहीं। या अक्सर हम लोग की आदत होती है कि जो है सूंघ कर ये देखते हैं कि उसके अंदर कौन सी चीज़ होती है, या फिर उपरोक्त सभी। तो इसमें इन सारी ही बातों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा घरेलू पदार्थ निगल लेना हानिकारक हो सकता है? Which of the following household items is the most harmful if swallowed? Liquid dish soap, liquid और powder dish washing detergent, fluoride toothpaste या फिर माउथ वॉश। तो आपसे पूछ रहा है कि कभी-कभी ऐसा होता नहीं कि बच्चे हमारे घर में छोटे होते हैं या नहीं देख पाए या अनजाने में वो चीज़, उस चीज़ को खा लेते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि अगर अगर कोई भी बच्चा निगल लेगा तो उसके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो उसमें से वही चीज़ कौन सी है वो आपसे पूछ रहा है। लिक्विड डिश सोप है, लिक्विड या पाउडर डिश वॉशिंग डिटर्जेंट है, फ्लोराइड टूथपेस्ट है या फिर माउथ वॉश है। तो अगर लिक्विड या पाउडर डिश वॉशिंग डिटर्जेंट जो होता है उसमें ज़्यादा कास्टिक होता है, सोडा होता है, तो अगर वो बच्चा खा लेगा या निगल लेगा तो उसके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोंक आमतौर पर किस प्रकार के पानी में रहते हैं? Leeches usually live in what type of water? Fresh, cold, ocean, none. तो आपको बताना है जो जोंक होती है अक्सर क्या होता है कि आप गहरे पानी में जाइएगा या फिर जो है कहीं पर बारिश हुई है, घास वास उसमें जाइए तो कुछ लीचेस जो होती हैं वो चिपक जाती हैं। कहते हैं कि वो ब्लड को सक करने का काम करती हैं, यानी कि खून चूसती हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा फ्रेश वाटर। जो लीचेस होती हैं वो फ्रेश वाटर में पाई जाती हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नकसीर के दौरान आपको अपना सर किस स्थिति में रखना चाहिए? During a nose bleed which position should you keep your head? Head backwards, head level, head forwards, none of these. कभी कभी क्या होता है जो गर्मियों में बहुत नाक से खून आने लगता है उसे कहते हैं नकसीर फूटना। तो वहाँ पर अगर कभी आपके नकसीर की प्रॉब्लम हो गई है, बहुत ज़्यादा नोज से ब्लीडिंग हो रही है, तो वहाँ पर क्या करना चाहिए? जो सर होता है उसको आगे की ओर करना चाहिए, हेड फॉरवर्ड्स। तो उससे क्या होगा, काफ़ी रिलीफ मिलती है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा समझ नहीं है? Which of this is not one of the sense. यानी कि सेंस का मतलब ये होता है कि कुछ आपको अनुभव हो, उससे कुछ ज्ञात हो, कुछ बोध हो, कुछ पता चले। टेस्ट है, लॉफ, स्मेल, साइट। तो जब टेस्ट हम लेते हैं तभी तो हमको पता चलता ना कि खट्टा है, मीठा है, किस तरह का है। गंध, गंध से भी हमें पता चलता है कि किस तरीके की, कभी-कभी किसी भी चीज़ की गंध से हम पहचान लेते हैं कि वो वस्तु कौन सी है। दृष्टि, देखने का, देखने से हमें पता चलता है कि सामने वाली वस्तु क्या है, कोई व्यक्ति है, कोई बुक है, कुछ भी है। तो जो हाथ से है वो कोई सेंस नहीं होता। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेत्र का कार्य है। Our eye is the organ for smelling, sleeping, breathing, sight. जो आंखें होती हैं, नेत्र होते हैं, वो क्या कार्य करते हैं? गंध पहचानने का करते हैं, सोने का करते हैं, श्वास लेने का या फिर दृष्टि का। तो नेत्र के माध्यम से क्या होता है, हम दृष्टि, हमें साइट मिलती है, हम देख पाते हैं किसी भी चीज़ को। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर भी करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, जीभ में डैश चार अलग अलग तरीकों से जानकारी इकट्ठा करते हैं। The tongues dash gather information in four different ways, light bud, chopping buds, taste buds, sense buds. तो आपसे पूछ रहा है जो जीभ में आपके चार अलग अलग तरीकों से जानकारी इकट्ठा करने का मतलब ये है कि आप आप लोग कोई भी चीज़ खाते हैं ना तो उसमें चार तरह की चीज़ें आप स्वीट हो जाएगा, सावर हो जाएगा, साल्टी या फिर बिटर हो जाता है। तो किससे वो चीज़ें पता चलती हैं? वो हो जाता है टेस्ट बड्स। तो टेस्ट बड्स के माध्यम से पता चलता है कि कौन सी चीज़ मीठी है, कौन सी खट्टी है, कौन सी कड़वी है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। किसी वस्तु को स्पर्श करने और महसूस करने का कार्य किस अंग के द्वारा किया जाता है? The organ for touching and feeling is the tongue, ear, skin, nose. तो आपसे पूछ रहा है कि किसी चीज़ को जब हम छूते हैं तो फील होती है कि वो चीज़ जैसे कि गर्म है कि ठंडी है, किस तरह की है, या फिर हम उसे फील कर पाते हैं। तो वो किस अंग के माध्यम से, किसके माध्यम से करते हैं? तो वो हो जाती है स्किन। स्किन के माध्यम से उन चीज़ों को हम समझते हैं जिससे कि वो हमारे नर्व सिस्टम तक पहुंचती है और वो उसे ब्रेन तक पहुंचाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आँख में फोटोरिसेप्टर जिसे छड़ कहा जाता है वे महत्वपूर्ण है। Photoreceptors in the eye called rods are important for. तो वो किस चीज़ के लिए उपयोगी होती है, इंपॉर्टेंट होती है, ये पूछ रहा है आपसे। नाइट विजन के लिए, colour vision, day vision and peripheral vision, colour vision and central vision. तो किसके लिए उपयोगी हो जाती है? वो हो जाती है नाइट विजन के लिए। यानी रात में जब हम देखते हैं तो वो हमें चीज़ों को आसानी से समझने में हेल्प करती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो लोग वर्णांध होते हैं वे किन रंगों के बीच भेदभाव नहीं कर सकते? In most cases people who are colour blind can not discriminate between which colours, blue and green, red and green, yellow and green, all colours. तो पूछ रहा है जो कलर ब्लाइंड होते हैं, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपस में रंगों में क्या होता है फ़र्क नहीं कर पाते हैं या उनको कोई रंग किसी दूसरे रंग का दिखाई देता है। तो वहाँ पर पूछ रहा है आपसे कि वो किन दो रंगों के बीच भेदभाव नहीं कर पाते हैं, तो वो हो जाता है ग्रीन और रेड। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंडक्टिव हेयरिंग लॉस का कारण हो सकता है। Conductive hearing loss can be caused by air infection, nerve damage, loud noise, none. तो जब आपसे पूछ रहा है जो कंडक्टिव हेयरिंग लॉस होता है वो किस कारण से हो सकता है, तो वो हो जाता है कभी कभी कान में जो संक्रमण हो जाता है, कोई सी तरह का इन्फेक्शन हो जाता है, उस वजह से आपको प्रॉपरली सही से सुनाई नहीं देता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्तिष्क का कौन सा भाग सूंघने की प्रक्रिया करता है? Which part of the brain process smell. मैंने आपको पहले बताया था स्किन के माध्यम से क्या होती है कि कोई भी चीज़ हमारे नर्व सिस्टम तक पहुंचती है और नर्व सिस्टम क्या करता है, उसे ब्रेन को ट्रांसफ़र करता है, सिग्नल्स देता है। उसके बाद ब्रेन हमें बताता है कि हम जो भी कार्य कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कौन सी चीज़ टच कर रहे हैं या कोई भी चीज़ को सूंघने की, इन सारी चीज़ों की जो काम होते हैं वो ब्रेन के माध्यम से ही होते हैं। बाकी सिग्नल्स जो पहुँचते हैं वो बाकी चीज़ों के माध्यम से ब्रेन तक पहुँचते हैं। तो वही पूछ रहा है जो सूंघने की प्रक्रिया होती है, किसी चीज़ को सूंघ के जो हम पहचानते हैं स्मेल करके, तो वो मस्तिष्क के कौन से भाग में होती है? तो वो होती है अल्फैक्टरी कॉर्टेक्स में। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.